Hello friends, welcome to Amazingkitchenrecipes. तो आज इस वीडियो में मैं शेयर करने जा रही हूँ एक बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी रैप की रेसिपी जो बहुत ही इंस्टेंट बन जाता है और बहुत ही यमी लगता है। तो चलिए बनाते हैं रैप। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ पे रैप बनाने के लिए मैं एक बोल में ले रही हूँ नॉर्मल बोल जो मीडियम साइज़ की घर में होती है उससे one bowl and half bowl refined flour यानी मैदा। तो मेज़रमेंट के लिए आप कोई भी नॉर्मल जो मीडियम साइज़ की घर में बोल होती है या कटोरी होती है उसका आप यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ half spoon powder sugar. Normal जो घर में स्पून होता है उसी का मैंने यूज़ किया है। वन फोर्थ स्पून मैं डाल रही हूँ सॉल्ट यानी नमक। अब मैं इसमें इसी नॉर्मल स्पून से ही डाल रही हूँ हाफ स्पून बेकिंग पाउडर। तो बिल्कुल आपको इसी तरीके से मेज़रमेंट करना है जैसे मैं कर रही हूँ। अब मैं इसमें वन फोर्थ स्पून डाल रही हूँ बेकिंग सोडा। तो ये देखिए ये बेकिंग सोडा है, इससे ज़्यादा आपको नहीं डालना है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थ्री स्पून कर्ड। तो यहाँ पे मैं फ्रेश कर्ड यूज़ करूँगी। तो ये देखिए मैंने वन स्पून डाला, टू स्पून एंड अब मैं डालूँगी थ्री स्पून। तो यहाँ पे मैंने थ्री स्पून कर्ड लिया है। अब मैं इसमें वन स्पून डाल रही हूँ रिफाइंड ऑयल। आपको कोई भी स्मेल जिससे आती है, जिस ऑयल से खुशबू आती है, वो नहीं लेना है। और अब इसे अच्छे से हाथों से ही मिक्स कर लेंगे और इसका एक डो तैयार करना है। थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके जैसे हम रोटी का डो तैयार करते हैं बिल्कुल वैसा ही डो तैयार करना है। ना बहुत ज़्यादा गीला होना चाहिए और ना बहुत ज़्यादा टाइट होना चाहिए डो। तो बस पहले अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे और अब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका डो तैयार करेंगे। तो बस बिल्कुल इसी तरीके से थोड़ा-थोड़ा लिटिल लिटिल वाटर डाल करके आपको एक रोटी जैसा, जैसे रोटी चपाती के लिए डो बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही डो तैयार करना है और अच्छे से नीट कर लेना है। ये देखिए डो ना हमारा गीला है ना बहुत सूखा है, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा स्टिकी डो हो जाएगा, बहुत ज़्यादा अगर उसको आप गीला कर देंगे तो क्या होगा कि आप उसे रोल नहीं कर पाएंगे। तो इस तरीके से आपको डो तैयार करना है कि आप उसे रोल कर पाएँ। अब इसे हम ढक कर के रख देंगे। तो मैंने डो को पंद्रह मिनट के लिए ढक कर के रखा था और अब इसे थोड़ा सा नीट और मैं करूँगी। तो ये देखिए डो बिल्कुल भी गीला नहीं है और ना ही बहुत ज़्यादा हार्ड है। तो इसे हम थोड़ा सा नीट कर लेंगे हाथों से इस तरीके से।
आप चाहें तो इसकी जगह आप जो वीट फ्लोर होता है, मतलब गेहूं का आटा होता है, उसका भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर हाफ हाफ रिफाइंड फ्लोर और हाफ हाफ वीट फ्लोर का यूज़ कर सकते हैं इसका डो बनाने में। तो ये मैंने फाइव पीसेस कर लिए और बस अब इनको रोल आउट करेंगे। तो थोड़ा सा मैदा डस्ट करके इन्हें अच्छे से बिल्कुल पतला रोल आउट करेंगे। तो रैप बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही इंस्टेंट ये बन जाते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने ये रोल आउट कर लिया। और ये देखिए ये एक हमारा रैप के लिए जो रोटी होती है वो रोल आउट हो गई। इसी तरीके से मैं दूसरा भी कर रही हूँ। तो थोड़ा थोड़ा मैदा डस्ट कर लें अगर रोल अच्छे से नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पे ये मैंने सारी रोटियाँ रोल आउट कर ली हैं। तो चलिए इन्हें तवे में कुक करते हैं। तो यहाँ पे मैंने हाई फ्लेम में तवे को चढ़ा दिया है। इसमें मैंने ये रोटी डाल दी रैप वाली और बस एक से दो मिनट तक हम इन्हें कुक करेंगे। जब हल्के हल्के से डॉट्स आ जाएंगे तब तक बस इन्हें कुक करना है। इन्हें फुली कुक नहीं करना है, इन्हें केवल सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट ही कुक करना है। तो ये देखिए एक जो है रैप के लिए रोटी वो कुक हो गई। इसी तरीके से मैं दूसरी भी इसमें कुक कर लूँगी। तो हल्का सा कच्चा ही रखना है रोटियों को, बहुत ज़्यादा नहीं आ, सेकना है रोटियों को तवे में। तो इस तरीके से जब हल्के से डॉट्स आ जाए तो हटा लेना है। तो इस तरीके से करके मैंने सारी रोटियां तैयार कर ली हैं रैप के लिए। अगर आपको रैप थोड़ी देर बाद बनाने हो तो आप इन्हें कपड़े में फोल्ड करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे अब मैं तवे में लगा रही हूँ हल्का सा बटर, क्योंकि अब मैं रैप की फिलिंग के लिए यहाँ पे मैंने कुछ आलू बॉयल किए थे और उसके स्लाइस यहाँ पे मैं ले रही हूँ और इन्हें मैं हल्का सा कुक कर रही हूँ। तो आप रैप में अपनी मनपसंद फिलिंग लगा सकते हैं। तो ये आलूओं को भी इस तरीके से फ्राई कर लेंगे हल्के हल्के से, ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और अब मैं इसमें थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर डाल रही हूँ और थोड़ा सा मैं ऑर्गेनो पाउडर स्प्रिंकल कर रही हूँ इसमें। तो बस ये आलू हो गए तैयार। तो चलिए रैप बनाते हैं। तो यहाँ पे एक रोटी ले रही हूँ, इसे इस तरीके से कट करना है जैसे मैं कट कर रही हूँ। और अब मैं इसमें एक साइड में लगा दूँगी मेयोनीज़। अब मैं एक साइड में लगाऊंगी पिज़्ज़ा सॉस। तो ये होममेड पिज़्ज़ा सॉस है जो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ।
तो यहाँ पे एक साइड मैंने पिज़्ज़ा सॉस लगा दिया। अब मैं यहाँ पे कुछ वेजिटेबल्स रख दूँगी। तो यहाँ पे मैं रख रही हूँ अनियन, कैप्सिकम के स्लाइस, अनियन के स्लाइस एंड टमाटो के स्लाइस। अब मैं इसमें थोड़ा सा ऑर्गेनो पाउडर स्प्रिंकल कर रही हूँ और अब मैं दूसरे साइड में लगा रही हूँ थोड़ा सा टमाटो केचप। ये भी होममेड टमाटो केचप है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक आपको दे दूँगी। तो इसमें जो हमने पोटैटो के स्लाइस कुक किए थे, फ्राई किए थे, उन्हें मैं लगा रही हूँ इस तरीके से। अब यहाँ पे मेरे पास एक चीज़ स्लाइस है, तो इसे भी मैं रख दूँगी। ये जो बचा हुआ साइड है उसमें आप इसकी जगह चाहें तो चीज़ को ग्रेट करके भी रख सकते हैं। अब मैं थोड़ा सा स्प्रिंकल कर रही हूँ ऑर्गेनो पाउडर और बस अब हम इसे करेंगे रैप। तो बस इस तरीके से बहुत ही आसान तरीके से ये रैप हो जाता है। तो बस अब हम इस रैप को करेंगे टोस्ट। तो आप चाहें तो इसे तवे में भी टोस्ट कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे इसे सैंडविच मेकर में टोस्ट करूँगी। तो थोड़ा सा बटर लगा दूँगी मैं और बटर लगाने के बाद मैं इसमें ये जो हमने रैप बनाया है इसको टोस्ट कर लूँगी। तो बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि आप इस तरीके से ग्रिल में ही उसे टोस्ट करें, आप उसे तवे में भी टोस्ट कर सकते हैं। तो बस रैप बन करके हो गया है तैयार। तो मैं इसे निकाल रही हूँ और इस तरीके से करके मैंने सारे रैप बना करके तैयार कर लिए हैं। बहुत ही यमी बने हैं, आप ज़रूर ट्राई करें, बच्चों को ये बहुत पसंद आते हैं। और अगर आपको हमारी recipes अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और comment. Thank you for watching video.